Animal kingdom पढ़ रहे हैं हम और उसी के अंडर आएँगे बहुत सारे फाइला। प्लूरल है फाइला, सिंगुलर है Phylum. तो बहुत सारे फाइला अभी पढ़ने वाले हैं। पहला Phylum जो शुरू हो रहा है ये बहुत ही सिंपल होगा Phylum. और आपको पता है कि जैसे जैसे फाइला आगे आगे पढ़ते जाएँगे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाएगी, जटिलता बढ़ती जाएगी जानवरों में। कितनी कमाल की बात है। पहला है Porifera जो कहलाता है और इसका कॉमन नेम होता है Sponges, इसको Sponges बोलते हैं। पहला पॉइंट इसका फीचर है मैरीन होते हैं ये मोस्टली, यानी समुद्री होते हैं ज़्यादातर ये जीव। उसके अलावा एसिमेट्रिकल बॉडी होती है इनकी, ए यानी no symmetry. Third, early multicellular animals का एग्जाम्पल है ये। ये अभी अभी बेचारे <laughs> मल्टी सेलुलर बने हैं, पहले सिंगुलर लाइफ थी, सिंगल सेल्ड लाइफ थी, और ये अभी अभी नई मल्टी सेलुलर लाइफ शुरू हुई है इनके द्वारा, समझ लीजिए। सेलुलर लेवल तक पहुँचे हुए हैं ये, यानी कि इनमें केवल सेल इकट्ठे लूजली अरेंज हैं, इकट्ठे पड़े हुए हैं, सेल टिश्यू नहीं बना रहे, तो बहुत ही लो लेवल का इनका लो स्तर है इन जानवरों का। और कैनाल सिस्टम मिलेगा इनमें फॉर वाटर ट्रांसपोर्ट, पानी के ट्रांसपोर्ट के लिए हेतु, परिवहन हेतु। ये डायग्राम बना हुआ है। क्या आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे छेद छेद होते हैं इसकी त्वचा पे, इसके बॉडी सरफेस पे बहुत सारे छेद होते हैं जिनको बोलते हैं ऑस्टिया, पोर्स यानी छेद। और ऊपर भी एक बड़ा सा छेद होता है जिसको माउथ कह सकते हो आप या ऑस्क्यूलम। पानी आपको दिख रहा है अंदर जाता हुआ। ये मैरीन होते हैं, ये पानी में रहते हैं, तो पानी इनके अंदर जा रहा है कहाँ से? ऑस्टिया के द्वारा, और बाहर निकल रहा है कहाँ से? ऑस्क्यूलम से बाहर निकले जा रहा है। इस प्रकार से कैनाल सिस्टम चलता है जी बाकायदा। अब इस कैनाल सिस्टम का रोल क्या है, फंक्शन क्या है? पहला point, taking in of food, खाना अंदर आएगा। ये आप देख रहे हैं चित्र मैंने बनाया था अभी, इनमें छेद छेद थे जानवरों में, Sponges, इन छेदों में ऑस्टिया में घुसेगा पानी, पानी लाएगा खाना, खाने को ये डाइजेस्ट करेंगे, पानी बाहर। तो taking in of food, respiratory exchange यानी कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान चलता है रेस्पिरेशन के मद के लिए, वो सब भी इसी के द्वारा होगा, कैनाल सिस्टम के द्वारा। वेस्ट रिमूवल यानी जो गंदगी होगी, जो वेस्ट बचेगा बॉडी का निकलेगा, वो भी अपशिष्ट फेंका जाता है बाहर ऑस्क्यूलम के द्वारा, और ये इसका मतलब कैनाल सिस्टम का रोल है। Another feature found here is the collar cells.
Sponges में कॉलर सेल्स मिलते हैं, यानी कि choanocytes. They form the lining of the spongocoel. Spongocoel है बॉडी कैविटी। ये आप देख रहे हैं, ये जो खाली जगह है सेंट्रल कैविटी, इसका नाम है स्पॉन्जोसील। ये बड़ा सा चित्र बनाया हुआ है एक इस जानवर का, स्पॉन्ज का। माउथ यानी ऑस्क्यूलम बनाया हुआ है। और ये आप देख रहे हैं, ये छेद है यानी ऑस्टिया, पोर्स। और क्या आपको ये ऑरेंज ऑरेंज नज़र आ रहे हैं? ये जो ऑरेंज ऑरेंज निकले निकले से पड़े हैं फ्लैजलेटेड सेल्स, ये हैं कोएनोसाइट्स। और ये स्पॉन्जोसील को कवर कर रहे हैं, देखिए लाइनिंग बना रहे हैं। एक कॉलर सेल का डायग्राम, न्यूक्लियस है यहाँ पे और एक लंबा सा फ्लैजेला निकल रहा है। क्योंकि ये कॉलर जैसा बना रहा है तो इसको कॉलर सेल बोल देते हैं। Porifera में इंट्रासेलुलर डाइजेशन मिलती है। Intra means within the cell, तो ये बहुत सरल सिस्टम है, इसमें सेल ही डाइजेस्ट कर रहा है। कोई भी चीज़ तो बनी नहीं होती इस जानवर में कि इसमें कोई आमाशय हो इत्यादि हो, कोई अंग हो पाचन के, नो, तो सेल ही बेचारा डाइजेशन करके दिखा देता है। तो intracellular digestion. Eighth feature, skeleton. Body skeleton is found made of spicules and spongin fibres. ये दो चीज़ें मिलती हैं, फाइबर फाइबर होते हैं और दिखा रखे हैं यहाँ पे, ये जो ग्रे ग्रे हैं ये स्पॉन्जिन फाइबर्स हैं और फैले हुए हैं पूरे, नेटवर्क सा बना रहे हैं। और इन्हीं में आप देख रहे हो ये जो ऑरेंज ऑरेंज बनाए गए हैं ये स्पेशल तरह के सेल्स हैं जिनको बोलते हैं स्पिक्यूल्स। तो ये सारे सेल्स ही हैं लेकिन लूजली अरेंज होते हैं। Phylum Porifera में हर्मेफ्रोडाइट्स होते हैं Animals, यानी मेल और फीमेल एक ही जानवर में मिलेगा, वो एग भी बनाएगा और स्पर्म भी बनाएगा। टेंथ है asexual reproduction is found here through fragmentation. जैसा कि नाम बता रहा है, पीसेस हो जाते हैं by mistake, by accident, body can be cut into pieces. Each piece will give rise to a new individual, new organism, new sponge. Sexual reproduction is also found and this occurs by gamete formation. इसमें गैमीट बनते हैं सेक्सुअल reproduction में, मेल और फीमेल गैमीट यानी ओवा और स्पर्म्स। इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, अर्थात स्पर्म्स स्पॉन्ज के अंदर जाएँगे, जाइगोट बन जाएगा ऐसे में।
डेवलपमेंट कैसी होती है भाई? इनडायरेक्ट होती है। जैसा कि नाम बता रहा है, एकदम डायरेक्ट नहीं बन जाएगा कि जी जाइगोट मल्टीप्लाई करके एडल्ट बन गया। नो, बीच में लार्वा वाली स्टेज भी आती है, लार्वा बनता है। ये लार्वे का चित्र है और लार्वा फ्लैजिलेटेड है देखिए। और ये जब ये बनेगा तो ये ऑस्क्यूलम के द्वारा, माउथ के द्वारा बाहर आ जाएगा, तैरता तैरता चलता चलता, और पानी में चलने लग जाएगा, समुद्र में घूमेगा और फाइनली सी पर, फ्लोर पर, तल पर सेटल हो जाएगा और एडल्ट में बदल जाएगा धीरे, ग्रेजुअली ग्रेजुअली, और स्पॉन्ज बन जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए एग और स्पर्म फर्टिलाइजेशन हुआ था, दोनों जुड़ गए थे, जाइगोट बन गया था, जो कि सिंगल सेल स्ट्रक्चर होता है। लेकिन इसमें बहुत सारी माइटोसिस हुई थी, प्लूरल है माइटोसिस, एस ई एस, और उससे बन गया लार्वा। फाइनली एडल्ट बना। लार्वा क्योंकि बीच में आ गया, अतः ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहलाती है। Now some examples of sponges. जो इनका कॉमन रिप्रेजेंटेटिव है वो है साइकॉन, ये बना हुआ है इसका चित्र। ऑस्क्यूलम और ऑस्टिया, छेद छेद। स्पॉन्जिला जो कि फ्रेश वाटर है, यानी तालाबों वगैरह में, नदियों में मिल सकता है। ये तो बाकी समुद्री है भाई, लेकिन स्पॉन्जिला फ्रेश वाटर है और ये इसका चित्र बना हुआ है। इसमें ये वुड दिखाई हुई है, ये किसी ट्विग वगैरह या ब्रांच ब्रूंच से जुड़ा होता है, अटैच होता है, सपोर्ट ले रहा होता है। और ये इसके ऑस्क्यूला दिखाए गए हैं, माउथ। यूस्पॉन्जिया यानी कि बाथ स्पॉन्ज, इसका कॉमन नेम है बाथ स्पॉन्ज। और क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि नहाते वक्त जो स्पॉन्ज स्पॉन्ज यूज़ करते हैं, कई वो जो झावा सा कहते हैं जिससे रगड़ते हैं बॉडी को, वो बाथ स्पॉन्ज होता है और वो यूस्पॉन्जिया ही यूज़ किया जाता है। तो ये उसका चित्र बना हुआ है।